Hello everyone, welcome back to Richa's Manor. दोस्तों, जब भी हम माइक्रोवेव खरीद कर लाते हैं उसमें हम आलू बॉईल करके देखना चाहते हैं कि आलू किस तरीके से इसमें बॉईल हो रही है। जब मैंने माइक्रोवेव परचेज किया था तो मैंने भी ऐसा ही ट्राई किया था और बहुत सारे वीडियोस देखे थे यूट्यूब पर। बट जब भी मैं उसको ट्राई करती थी तो वो कई बार होता था ना कि जो आलू होते थे वो थोड़े से श्रिंक से या सूखे से बॉयल होते थे, वो उतने परफेक्टली बॉयल नहीं होते थे जैसे कि हम कुकर में करते हैं। वैसे तो खैर नहीं होंगे जैसे हम कुकर में बॉयल करते हैं, माइक्रोवेव में उतने अच्छे से गलकर नहीं बनते हैं। बट परफेक्टली आलू को आप कैसे बॉईल कर सकते हो माइक्रोवेव में, उसका एक परफेक्ट तरीका आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर देखिएगा, आपके आलू एकदम परफेक्ट बनेंगे।
तो यहाँ पर मैंने तीन आलू ले लिए हैं जिनको मैंने धोकर अच्छे से छील लिया है और ये बड़े साइज़ के आलू हैं, तो अगर आपके पास छोटे हों तो आप छोटे ले सकते हैं, छः, पाँच या छः। यहाँ पर मैंने बड़े आलू लिए हैं तो इसलिए मैं यहाँ पर इनको बीच से कट कर रही हूँ जिससे कि ये अच्छे से पक जाएँ। तो ये हो गए मीडियम साइज़ के आलू और इनको अब इस तरीके से मैं जो नाइफ़ है उसकी हेल्प से ही प्रिक कर रही हूँ हर तरफ से, एक एक या दो दो स्लिट आप लगा लीजिए इसमें। कभी भी कोई भी चीज़ हमें बॉयल करनी होती है माइक्रोवेव के अंदर तो उसमें इस तरीके से चाकू से या फोक से प्रिक करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इस तरीके से मैंने सारे जो है आलू प्रिक कर लिए हैं और अब ये श्रिंक ना हो जाए इसके लिए हम एक बहुत ही सिंपल सा ट्रिक अपनाएंगे। इसके लिए मैं यहाँ पर जो चाय का कप होता है नॉर्मल साइज़ का, उससे वन फोर्थ कप पानी ले रही हूँ, उसको मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और ध्यान रखिएगा कि माइक्रोवेव में कुछ भी पकाने के लिए हमें माइक्रोवेव से बोल लेनी होती है और ये ढक्कन इस बोल के साथ ही आया था जिसमें ये तीन होल्स बने हुए हैं और आलू हमें ढक कर पकाने हैं जिससे कि ये परफेक्टली पके। अगर आपके पास ऐसा ढक्कन नहीं है तो आप जो भी ढक्कन लगा रहे हो उसमें इस तरीके से थोड़ा सा डिस्टेंस बना दीजिए बोल से, जिससे कि उसमें जो है गैप रहे। और, और माइक्रोवेव में कोई भी चीज़ पकाने के लिए आप कभी भी ऐसे डिब्बे का यूज़ मत कीजिएगा या बोल का यूज़ मत कीजिएगा जो कि एयर टाइट हो, तो एयर टाइट कभी नहीं यूज़ करना है। अब यहाँ पर मैं माइक्रोवेव मोड सेलेक्ट कर रही हूँ, ये रहा माइक्रोवेव मोड और सबसे पहले ऑन करने पर 900 वॉट्स आते हैं। हमें दूसरा मोड सेलेक्ट करना है, 720 वॉट्स पर हमें इसको 6 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ना है। 6 मिनट सेट करके मैं इसको ऑन कर देती हूँ माइक्रोवेव को। आपको ये ध्यान रखना है कि आपके आलू कितने देर में पकते हैं, आपको पता होगा जब आप सब्जी बनाते हो तो आपको उस हिसाब से करना है। अगर आपके आलू जल्दी पक जाते हैं तो आप पाँच मिनट का टाइमर भी सेट कर सकते हो। और जो पानी हमने इसमें डाला था आप देख सकते हो वो बॉयल होना शुरू हो गया है। इसकी वजह से जो हमारे आलू हैं वो बिल्कुल भी श्रिंक या सूखे हुए नहीं बनेंगे, एकदम परफेक्टली बॉयल बनेंगे। तो यहाँ पर आलू का टाइमर जो हमने सेट किया था वो पूरा हो चुका है। अब हम आलू को जैसे है वैसे ही दो मिनट के लिए छोड़ देंगे ढक्कन लगे हुए, और उसके बाद दो मिनट के बाद हम इसको खोलकर चेक करेंगे।
तो यहाँ पर आप टाइमिंग थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर सकते हो, आधे से एक मिनट, जैसे कि आपके आलू जितनी देर में बॉयल होते हो, जल्दी बॉयल हो जाते हैं तो आप आधा से एक मिनट कम कर सकते हो, अगर टाइम लगता है तो आधा से एक मिनट आप टाइम को बढ़ा भी सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ, सारे आलू मैं आपको नाइफ डाल के चेक करा देती हूँ कि कितने अच्छे से पक गए हैं। एकदम परफेक्टली, कहीं से भी आपको श्रिंक या सूखे हुए से नहीं दिखाई दे रहे होंगे और बहुत अच्छे से इसमें नाइफ जा रही है, इसका मतलब ये बहुत अच्छी तरीके से पक गए हैं। तो जैसे मैंने बोला कि आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, जब भी आप इसको ट्राई करोगे एक से दो बार में आपको समझ में आ जाएगा कि आपको कितना टाइम लग रहा है अपने माइक्रोवेव में आलू को बॉईल करने में। तो आधे से एक मिनट का आप ऊपर नीचे कर सकते हो और 720 वॉट्स पे इसको हमें पकने के लिए रखना है। अब यहाँ पर मैं आपको इसको मैश करके भी एक बार दिखा देती हूँ, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि आलू अच्छे से पक गई है। तो इनको मैंने निकाल लिया है, करीब मैं तीन आलू ले लेती हूँ और इसके बाद मैं इसको जो पोटैटो मैशर आता है उससे मैं मैश करके देख रही हूँ। तो आप देख सकते हो कि ये बहुत अच्छे से पक गई है। ये आलू थोड़ा सा हार्ड वाली थी, जो थोड़ी सूखी सी होती है ना, तो थोड़ा सा हल्का सा इसमें जोर लग रहा है इसको मैश करने में, बट फिर भी कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा है कि ये कच्ची रह गई है, ये पूरी तरीके से पक गई है। I hope आप सबको ये वीडियो कुछ हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, एंड बने रहिएगा आगे भी और भी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching.